2023 में इन पांच फाइनेंशियल कैलकुलेटर्स के थ्रू अपने आप को फाइनेंशियली स्मार्ट रखिए। नंबर एक, लमसम Calculator. वो ये बताएगा सिंपल भाषा में कि अगर आप एक लमसम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो over a period of time उस इन्वेस्टमेंट की कितनी ग्रोथ होगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम इस कैलकुलेटर को देखें, ये ग्रो पे है, this is not a sponsored video, मैं सिर्फ ये कैलकुलेटर यूज कर रहा हूं ताकि आपको आसानी से वो एक्सेस मिल जाए। और मैं ये बोलता हूं कि हम एक लाख का एक लमसम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। हमें ये लगता है कि करीब करीब इस इन्वेस्टमेंट की रिटर्न हमें बारह परसेंट मिलेगी, जो कि स्टॉक मार्केट पे काफी एक्सपेक्टेड है, एंड इसको हम दस साल के लिए इन्वेस्ट करेंगे। तो यही एक लाख के ऊपर आप दो लाख दस हजार रुपए कमाएंगे, विच मीन्स कि दस साल के बाद यही एक लाख तीन लाख दस हजार रुपए हो चुके होंगे। अब इंटरेस्टिंग होगा कि कैसे ये साल आपको बहुत ज्यादा और पैसे देते हैं। इस दस को अगर हम बीस करें देन देखिए वो पैसा तीन गुना बढ़ गया। टाइम को आपने सिर्फ दुगना किया, लेकिन पैसा तीन गुना हो गया। अब नौ लाख चौसठ हजार। इसी बीस को अब आप तीस कर देंगे तो वो पैसा करीब दस गुना बढ़ चुका है। आपका वक्त सिर्फ तीन गुना बढ़ा है, दस साल से तीस साल, लेकिन आपके वो जो तीन लाख रुपए आपको दस साल के बाद मिलने वाले थे वो अब उनतीस लाख रुपए हो चुके हैं, ऑलमोस्ट दस गुना ऑफ द ओरिजिनल दस साल वाला इन्वेस्टमेंट। इसीलिए बोलते हैं कि जब भी आपको इन्वेस्टमेंट करते हैं, जितने वक्त के लिए करेंगे उतना ही at the same rate of return आपका पैसा तेजी से बड़ा होगा। एंड दैट्स वाई मैं भी ये बोलता हूं कि जो भी आप इन्वेस्टमेंट्स अपनी जिंदगी में करते हैं, प्लीज उनको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के रूप में देखिए, नॉट एक दो साल के अंदर ही रातों रात अमीर बनना है। This is financial calculator number one for 2023। अब हर एक इंसान की इतनी हैसियत नहीं है, या शायद इतना पैसा नहीं है, या कभी इतने पैसे का फ्लो नहीं आता है कि वो लमसम पेमेंट कर पाए। हम में से ज्यादातर लोग एक SIP ही कर पाएंगे। SIP का मतलब सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, मतलब हर महीने आप एक रेगुलर इन्वेस्टमेंट करेंगे, ऑलमोस्ट ईएमआई के रूप में वो इन्वेस्टमेंट एक बैंक डिडक्शन होगी एंड आपके इन्वेस्टमेंट्स में जाएगी। फर्क सिर्फ ये है कि वो बैंक को नहीं, आप खुद को एक तरीके से तोहफा दे रहे हैं। And it is important for you to calculate कि आप वो SIP अगर एक लंबे पीरियड के लिए करते हैं तो वो कितना पैसा बना देता है। Let's go into the SIP calculator. Same Groww के ऊपर ही है। एंड लेट्स से कि आप मंथली के <clears throat> पांच हजार रुपए इन्वेस्ट करते हैं, मतलब साल के साठ हजार रुपए आप इन्वेस्ट करते हैं, बारह परसेंट ही लेके चलेंगे जो कि स्टॉक मार्केट पे रीजनेबल है, एंड हम दस साल से शुरू करते हैं तो दस। अगर आप ये दस साल की SIP करेंगे तो ओवर टेन इयर्स आपने छह लाख रुपए इस SIP में डाले होंगे। एंड ओवर एंड अबव ये छह लाख रुपए आपको पाँच लाख साठ हजार रुपए मिलेंगे। मतलब टोटल आपके इस दस साल के बाद वो छह लाख रुपए बढ़कर करीब करीब ग्यारह लाख साठ हजार रुपए हो चुके होंगे, दुगना। लेकिन यही दस को अगर आप बीस कर देते हैं, लुक एट दैट, आपकी बारह लाख की इन्वेस्टमेंट बीस साल की SIP की अब पचास लाख के वर्थ होगी at the end of twenty years. यही अगर आप तीस साल तक करते हैं तो आप अट्ठारह लाख रुपए डालेंगे, लेकिन उस अट्ठारह लाख रुपए पे आप एक करोड़ साठ लाख रुपए और कमाएँगे, विच मीन्स तीस साल बाद आपके वो अट्ठारह लाख रुपए एक करोड़ पचहत्तर लाख के करीब हो चुके होंगे। This is insane, this is crazy, but it is very important कि आप इस डिसिप्लिन से अपने इन्वेस्टमेंट को देखें। अब हाँ, बहुत लोग ये जो वीडियो देख रहे हैं बोल रहे होंगे अरे अंकुर ये तो बहुत आसान होता है, तीस साल बाद इस एक करोड़ पचहत्तर लाख रुपए की कीमत ही क्या होगी। Absolutely right, which is why the third financial calculator, the inflation cost calculator या वैल्यू कैलकुलेटर। बेसिकली एक ऐसा कैलकुलेटर जो ये बताएगा कि अगर आज किसी चीज की कीमत फर्ज करिए सौ रुपए है तो वो कुछ सालों बाद Inflation के तहत कितनी ज्यादा महँगी होगी। एंड दैट्स because inflation हर साल चीजों की कीमतों को बढ़ाता है। That is the biggest thing जो अपने पैसे को जंग लगाता है, आपके पैसे की वैल्यू घटाता है। तो यस यू आर राइट कि तीस साल बाद जब आपके पास एक करोड़ पचहत्तर लाख रुपए होंगे, उसकी अहमियत या औकात जो होगी वो उससे काफी कम होगी। एंड देखते हैं कैसे। सबसे पहले ये जानने की कोशिश करते हैं कि सिंपल सिंपल ये कैलकुलेटर कैसे काम करता है। फर्ज करिए कि आप कोई चीज आज पांच लाख की खरीदना चाहते हैं, पांच लाख की वो चीज है आज, let's say your education, and आप ये जानना चाहते हैं कि यार अगर आज की डिग्री पांच लाख रुपए की है और मेरे बच्चे हुए तो तीस साल बाद यही सेम डिग्री जो आज पांच लाख की है वो करीबन कितने की होगी। That's the question you are asking. That's a very valid question, क्योंकि ये सवाल का जवाब आपको पता होना चाहिए। तो you will use this inflation calculator. आप क्या बोलेंगे, Inflation जो है छह परसेंट से मोटा मोटा बढ़ रहा है, पांच लाख रुपए आज इस कोर्स की वैल्यू है, एंड आप बोलते हैं कि तीस साल बाद मुझे बताओ इस कोर्स की वैल्यू कितनी होगी, and you will get the answer here. पांच लाख रुपए आज का कॉस्ट है, छह परसेंट से वो कॉस्ट बढ़ता रहेगा। तीस साल बाद यही कोर्स करीब उनतीस लाख रुपए का होगा। इसका मतलब अगर आपको अपने बच्चों की एजुकेशन के लिए प्लानिंग करनी है, वो जो एक करोड़ पचहत्तर लाख रुपए आपको तीस साल बाद मिलने वाले हैं, उसमें से तीस लाख रुपए या उनतीस लाख रुपए तो बच्चों की एजुकेशन में ही चले जाएगा, अगर ये पाँच लाख की ही एजुकेशन आपके बच्चे तीस साल बाद लेंगे। And that is how you use it. अब इस सवाल का जवाब देने की कोशिश करते हैं कि वो जो एक करोड़ पचहत्तर लाख थे उनकी वाकई में कीमत कितनी है? And that will have to be through this calculator some sort of a back calculation. तो अगर मैं देखता हूं तीस lakh, let's see that number, yes perfect. तो तीस लाख रुपए अगर आज की डेट में किसी चीज की कीमत है, तो तीस साल बाद उसी चीज की कीमत एक करोड़ पचहत्तर लाख के करीब करीब होगी, विच मींस जो एक करोड़ पचहत्तर लाख रुपए आपको तीस साल बाद मिलेंगे आपके रेगुलर SIP के थ्रू, उसकी औकात होगी आज के तीस लाख रुपए की, which is still better than जो अठारह लाख रुपए आप तीस सालों में हर साल खर्च करेंगे। You are essentially getting eighteen lakhs of value over thirty years. आज की डेट में उसकी अहमियत तीस लाख रुपए होगी, which is a great deal, and that is how you have to think about your money and about inflation. अब एक छोटा सा ट्विस्ट करके देखते हैं। मैं वापस SIP Calculator पे जाता हूं और मैं बोलता हूं कि हम वही पांच हजार रुपए महीने का खर्च करेंगे, मतलब SIP करेंगे, लेकिन बारह परसेंट रिटर्न के अलावा हम पंद्रह परसेंट रिटर्न एक्सपेक्ट करेंगे, थोड़ा सा ज्यादा। एंड I tell you कि ये थोड़ा सा ज्यादा कैसे आएगा। एंड हम वही तीस साल के लिए करेंगे। वो जो एक करोड़ पचहत्तर लाख थे जो आपको तीस साल बाद मिलने वाले थे, अगर आपको बारह परसेंट सालाना रेट ऑफ रिटर्न मिलता, वही अब साढ़े तीन करोड़ रुपए हो चुके हैं, almost double with only three percent increase in rate of return. This is wild. इसका मतलब ना सिर्फ कितने लंबे पीरियड के लिए आप इन्वेस्ट करते हैं जरूरी, ये भी जरूरी है कि आपको रेगुलरली कितना रेट ऑफ रिटर्न मिलता है। अब ये पंद्रह परसेंट आपको कहां से मिलेगा? ये पंद्रह परसेंट मिलेगा अगर आप थोड़ा सा और रिस्क लेने के लिए तैयार होंगे। अगर आप निफ्टी फिफ्टी, जो कि भारत की टॉप फिफ्टी कंपनीज हैं, उसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे as a mutual fund index fund, तो आपको औसतन बारह तेरह परसेंट मिलेगा। लेकिन अगर आप एक मिक्स बनाएंगे कि आप निफ्टी फिफ्टी में भी डालते हैं, आप मिड कैप मतलब जो मीडियम साइज कंपनीज है उसमें भी डालते हैं, स्मॉल कैप कंपनीज मतलब स्मॉल साइज कंपनीज में भी डालते हैं, then this mix can easily give you a fifteen to eighteen percent return over a really long period, which in our case is thirty years. और यही साढ़े तीन करोड़, करोड़, साढ़े तीन करोड़ की जो अहमियत है वो कैलकुलेट करने के लिए हम वापस जाएंगे एंड लेट्स से कितना होगा। I'll start with sixty. I don't know if that is the number, but see, yes, मोटा मोटा इतना ही है, मतलब साठ लाख रुपए।
वो साढ़े तीन करोड़ रुपए आज की डेट के साठ लाख रुपए होंगे। मतलब आज जो चीज साठ लाख रुपए की मिलती है वही चीज कल की, मतलब तीस साल बाद साढ़े तीन करोड़ के करीब होगी। एंड दैट मीन्स जो आपने इन्वेस्टमेंट्स करी होंगी सेम अठारह लाख रुपए, उसकी अहमियत एक ही साल में आज ही की डेट में तीस लाख रुपए होगी। That is how you use the inflation calculator. Number चार, लेकिन इन सब के चलते अंकुर हमें लोन तो लेना ही पड़ेगा, एजुकेशन लोन लेना पड़ेगा, गाड़ी का लोन लेना पड़ेगा, घर का लोन लेना पड़ेगा, उस लोन को चुकाना भी पड़ेगा, उसमें इंटरेस्ट चला जाएगा, उससे कैसे बचे? तो नंबर चार फाइनेंशियल कैलकुलेटर जो बहुत ज्यादा जरूरी है is the loan repayment calculator. ये लोन रीपेमेंट कैलकुलेटर मैंने खुद बनाया है, इसका लिंक भी हम शेयर करेंगे, बाकी कैलकुलेटर्स का भी लिंक शेयर करेंगे। इसको यूज करने के लिए आपको लिंक से डाउनलोड करना पड़ेगा एक्सेल और फिर उसको यूज करना पड़ेगा। How does this work? फर्ज करिए कि आपने एक पचास लाख रुपए का लोन लिया, लेट्स अज्यूम एक होम लोन लिया है, होम लोन लिया है, होम लोन आठ परसेंट ब्याज पे लिया है एंड पच्चीस साल के लिए लिया है। This is usually the construct. आपकी ईएमआई बैठती है मोटा मोटा चालीस हजार, thirty eight thousand five hundred and ninety one to be precise. तो आप पच्चीस साल में वो पचास लाख रुपए तो देंगे वापस, क्योंकि वो तो प्रिंसिपल अमाउंट है, लेकिन उसके ऊपर आप पैंसठ लाख रुपए का ब्याज देंगे। पैंसठ लाख रुपए का ब्याज, मतलब जितना प्रिंसिपल है उससे भी ऑलमोस्ट बीस परसेंट ज्यादा आप ब्याज ही दे रहे हैं। तो वो प्रिंसिपल तो देना ही है, प्रिंसिपल के ऊपर एक सौ बीस परसेंट ब्याज भी देना है। And this is not smart. कहां की बेवकूफी है? And you want to repay this faster. मेरे पास एक तरीका है जिससे ये पच्चीस साल का लोन सिर्फ दस साल का रह जाएगा। And here is how it works. Number one, आप हर साल एक एक्स्ट्रा ईएमआई पे करेंगे। मतलब बारह ईएमआई की बजाय आप तेरह ईएमआई पे करेंगे। And why will you do that? You will do that क्योंकि वो जो एक्स्ट्रा तेरहवीं ईएमआई है उससे आप प्रिंसिपल चुकाएंगे। सो लेट्स डू दैट. आप एक EMI pay extra EMI every year करते हैं। And the minute you do that, here's what happens. पैंसठ लाख से आपका इंटरेस्ट सिर्फ पचास लाख हो गया। आप मतलब पंद्रह लाख रुपए का आपने इंटरेस्ट उड़ा दिया by just paying one extra EMI per year. लेकिन इसके चलते आपका टेन्योर भी कम हो गया है। सो लेट्स जस्ट सी, ये आपका आउटस्टैंडिंग अमाउंट है। जब ये आउटस्टैंडिंग अमाउंट जीरो हो जाएगा, we know that the loan has been paid, and ये दो सौ चालीसवें महीने पे होगा। मतलब पच्चीस साल का लोन ऑलरेडी बीस साल का हो चुका है, सिर्फ एक एक्स्ट्रा ईएमआई एवरी ईयर पे करने से। एंड उस एक्स्ट्रा ईएमआई में आपने कितना पे किया? You paid a total of only seven lakh thirty three thousand. मतलब आपने सात लाख तीस हजार रुपए दिए, तैंतीस हजार रुपए टू बी प्रिसाइज, एंड उससे आपने पंद्रह लाख रुपए बचाए। It's a very smart move. And second, आप हर साल अपनी ईएमआई बढ़ा देंगे। Let's start with ten percent. अगर आप हर साल अपनी ईएमआई दस परसेंट से बढ़ा सकते हैं, मतलब पहले साल आपकी ईएमआई thirty eight thousand five ninety one थी, लेकिन उसके अगले साल आप उसको बढ़ाकर forty two thousand four fifty कर देंगे, उसके साल बढ़ाकर forty six thousand six ninety five कर देंगे, उसके अगले साल बढ़ाकर fifty one three sixty four कर देंगे, उसके अगले साल fifty six five zero one कर देंगे। You will do all of this and look at the impact. आपका इंटरेस्ट अब पैंसठ लाख रुपए से घटकर सिर्फ छब्बीस लाख रुपए हो चुका है। ना सिर्फ ये, आपने अपना लोन अब वाओ 120 महीने मतलब 10 साल के अंदर ही चुका दिया है। 10 साल के अंदर आपका पूरा का पूरा 25 साल का लोन खत्म, only by making two changes. एक एक्स्ट्रा ईएमआई जिसकी वैल्यू हमेशा सेम रहेगी, ओरिजिनल ईएमआई वाली thirty eight five ninety one, ये नहीं बढ़ेगा हर साल, ये सेम रहेगा। thirty eight five ninety one साल के एंड में प्रिंसिपल की तरफ आप पे करेंगे, बैंक को बोलेंगे कि मुझे ईएमआई नहीं घटानी है, मुझे ईएमआई बल्कि बढ़ानी है, मुझे अपने लोन का टेन्योर कम करना है। एंड आप जब ये पैसा दे रहे होंगे thirty eight five ninety one, आप बैंक को ये भी बोलेंगे मेरे पिछले साल की जो ईएमआई थी उसको 10% से और बढ़ा दीजिए। And when you do this mathematically आप एक 25 साल का लोन 10 साल में ही चुका पाएंगे। This is a financial calculator everyone needs for 2023, क्योंकि ये साल मुश्किल होने वाला है, रिसेशन आने वाला है, अगले एक दो साल बहुत लोगों के लिए बहुत कठिन होने वाले हैं। तो जितना अपने ऊपर से कर्ज का बोझ आप हटा सकते हैं उतना ही आप सही से अपने पैसे को मैनेज कर पाएंगे। And you will have to make sure that you are getting this technique right. Which brings us to the fifth and the last financial calculator for 2023. वो है जिंदगी जीने के लिए आपको कितने पैसे की जरूरत है। अगर मैं आपसे पूछूं कि आप कितने पैसों के पीछे भाग रहे हैं, do you know the answer? Maybe you don't. लेकिन इसका प्रॉब्लम पता क्या है कि अगर आपको ये नहीं पता है कि आप कितने पैसे के पीछे भाग रहे हैं तो आप जिंदगी भर भागते ही रहेंगे।
अगर आपको ये नहीं पता कि आपको कितने पैसों पे रुक जाना है एंड फिर उस रुकने के बाद डिसाइड करना है कि आप जिंदगी कैसे जीना चाहते हैं, अलग से जीना चाहते हैं, वैसे ही जीना चाहते हैं, कुछ और करना चाहते हैं, you will continue to do whatever you are doing today and that may not be the right thing to do. बहुत लोग हैं जो पैसे के लिए काम कर रहे हैं, लेकिन उन्हें लगता है कि ये पैसे कमाकर एक दिन उनको आजादी मिलेगी, लेकिन वो दिन कब आएगा उनको ये नहीं पता। So I build this financial calculator which is जिंदगी जीने के लिए आपको कितने पैसे की जरूरत है। स्टार्ट विद दैट अमाउंट, क्योंकि जिस दिन वो अमाउंट आपको दिख गया अपनी इन्वेस्टमेंट्स में, आप अपनी जिंदगी का रुख बदल सकते हैं। लेट्स अंडरस्टैंड दिस. इस FINANCIAL CALCULATOR के लिए आपको अपनी पूरी जिंदगी तीन भागों में बांटनी पड़ेगी। नंबर एक, जिंदगी जीने का खर्चा। नंबर दो, जिंदगी की ख्वाहिशों का खर्चा। नंबर तीन, जिंदगी की प्लानिंग का खर्चा। लेट्स अंडरस्टैंड दीज थ्री. सबसे पहला, जिंदगी जीने का खर्चा। तो जो भी आपका करंट खर्चा है उसको आप लिस्ट करेंगे एंड ये भी लिस्ट करेंगे कि वो खर्चा कितने ग्रोथ से बढ़ने वाला है, उसकी Inflation आपके हिसाब से कितनी होगी। फॉर एग्जाम्पल, मैंने किया है कि मैं साल में कपड़ों पे इतना खर्च करता हूं, हेल्थ इंश्योरेंस पे इतना करता हूं, बाहर खाने पे इतना करता हूं, बच्चों की लाइब्रेरी पे, सब्सक्रिप्शंस पे, किताबों पे, लोगों के तोहफों के लिए, अपनी बिजली पानी का खर्चा, लाइफ इंश्योरेंस का खर्चा, खाने पीने का खर्चा, कार रखने का और पेट्रोल का खर्चा, घर का खर्चा, ट्रैवल में हम जितना खर्च करते हैं, स्कूल की फीस, घर का ईएमआई जो है उसका खर्चा, all of this is listed. ये साल के खर्चे हैं। तो मेरे साल का जो टोटल खर्चा है वो अराउंड forty seven thousand, forty seven lakhs fifteen thousand है। एंड फिर मैंने ये भी अज्यूम किया कि ये किस रेट से बढ़ेगा। तो मैं बोल रहा हूं मेरे कपड़ों का जो खर्चा है वो Inflation के रेट से बढ़ेगा छह percent and so on and so forth. And कब तक बढ़ेगा? तो मैंने ये डिसाइड किया कि पचहत्तर साल तक मैं कपड़े लूंगा, लेकिन उसके बाद नहीं लूंगा। हेल्थ इंश्योरेंस जिंदगी भर चाहिए होगी। ईटिंग आउट पचहत्तर साल के बाद हम बंद कर देंगे। किड्स की लाइब्रेरी आधा जो है वो पचास साल तक चलेगा, आधा जो है वो फिफ्टी सिक्स से चलेगा, उसके बाद वो अपना खर्चा खुद ही करेंगे क्योंकि बच्चे बड़े हो चुके होंगे, so on and so forth. So ये पूरी एक डिटेल है। दिस इज जिंदगी जीने का खर्चा आज की डेट से and extrapolated to the future using a growth rate. फिर है जिंदगी के प्लान्ड खर्चे। तो हमारी जिंदगी के अब सिर्फ दो ही प्लान खर्चे हैं और वो है दोनों बच्चों की पढ़ाई। पढ़ाई एक बच्चे की हमने अज्यूम किया है कि डेढ़ करोड़ रुपए आज की डेट के एक डेढ़ करोड़ रुपए, एंड हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि वो छह परसेंट से बढ़ते रहेंगे। एंड फोर्टी नाइन का जब मैं होऊंगा, मैं अभी फोर्टी टू का हूं, तो सात साल बाद हमें यही डेढ़ करोड़ चाहिए होंगे आज की डेट के। मतलब उस समय पे ये डेढ़ करोड़ की हैसियत कुछ और होगी, बहुत ज्यादा होगी छह परसेंट पे ग्रो करते हुए। और फिर एक और डेढ़ करोड़ दूसरे बच्चे के लिए, और वो हमें चाहिए होंगे पचपन साल की उम्र में। And that will be the two planned खर्चे। और फिर हमारी ख्वाहिश, मेरी दो ख्वाहिशें हैं। नंबर एक कि मैं मार्स पे जाऊं, एंड ये दिली तमन्ना है, बचपन से है। एंड मैंने अज्यूम किया है कि करीब पचपन साल की उम्र में मैं मार्स पे जा पाऊंगा या पचपन साल तक इसका खर्चा निकल जाएगा एंड इसका खर्चा करीब करीब तीन करोड़ रुपए होगा। एंड दूसरा, मेरे मरने के बाद मैं एक फाउंडेशन शुरू करना चाहता हूं एंड उस फाउंडेशन की जो सीड कैपिटल है वो मैं पांच करोड़ से शुरू करना चाहता हूं। तो मैं चाहता हूं कि आज की डेट के पांच करोड़ जो है उससे वो शुरू हो, साठ साल जब मैं पहुंच जाऊंगा तब शुरू हो, एंड देन इसको पांच परसेंट से ग्रो करवाना है। So these are all the things that I have planned for my life. अब अगर हम इसको प्लॉट करेंगे तो what you will see is उम्र के हिसाब से आपके खर्चे कैसे बढ़ते हैं, assuming the growth rate. And फिर आप ये भी डिसाइड करेंगे, आप ये भी प्लॉट करेंगे कि आपको कितना प्लान्ड खर्चों के लिए चाहिए होगा। तो जब मैं 49 का होऊंगा, मुझे अपने पहले बच्चे की पढ़ाई के लिए उस समय पे तीन करोड़ रुपए चाहिए होंगे, जो कि आज की डेट के डेढ़ करोड़ होंगे। जब मैं पचपन साल का होऊंगा तो मुझे उस समय पे चार करोड़ पचहत्तर लाख रुपए चाहिए होंगे, जो कि आज की डेट के डेढ़ करोड़ रुपए हैं। सेम फाउंडेशन जो है, जब मैं साठ साल का हो जाऊंगा तब मुझे तेरह करोड़ छब्बीस लाख रुपए चाहिए होंगे, जो कि आज की डेट के पांच करोड़ हैं। एंड ट्रिप टू मार्स, जब मैं 55 का होऊंगा तो मुझे करीब चार करोड़ रुपए चाहिए होंगे, जो कि आज की डेट के तीन करोड़ रुपए हैं। When I do all of this and I sum all the expenses and then I add a unexpected factor कि भैया ये प्लानिंग तो भैया तुम खुदा थोड़ी हो, तुमने कौन सी अपनी जिंदगी देख ली है, तो कुछ भी और हो सकता है। तो मैं बोलता हूं पच्चीस परसेंट कुछ भी और हो सकता है। तो फॉर एवरी एक्सपेंस जो कि अगले at the age of 42 मेरा एक्सपेंस 51 लैक्स होगा एंड आई अज्यूम कि करीब करीब तेरह लाख रुपए का और अनएक्सपेक्टेड कुछ भी एक्सपेंस आ सकता है। So the total expense is 64 lakhs and इसकी मैं एक नेट प्रेजेंट वैल्यू निकालता हूं, क्योंकि ये फ्यूचर की वैल्यू है। आज की डेट में इस पैसे की कितनी अहमियत या कितनी वैल्यू है। And when I do that, 64 lakhs at the age of 42 is equal to 61 lakhs at the age of 40, which is for me. And इसका मतलब टोटल वैल्यू, टोटल पैसे जो मुझे चाहिए अपनी जिंदगी जीने के लिए वो है 41 करोड़ रुपीस। अब ये 41 मुझे आज ही नहीं चाहिए, ये तो मुझे टोटल चाहिए होंगे over the course of my life. तो अगर मैं आज की डेट में 22 करोड़ 60 लाख रुपए कहीं से ला पाऊं और उसको दस परसेंट एनुअल रिटर्न पे डाल दूं, टैक्स देके साढ़े छह परसेंट ही कमा पाऊं, तो वो हर साल मेरा खर्चा उठा लेगा उस साल का। एंड दैट इंश्योर्स दैट ये 22 करोड़ 60 लाख रुपए मेरे लिए काफी है पूरी जिंदगी जीने के लिए। चाहिए मुझे करीब करीब 40 करोड़ रुपए, लेकिन इन 22 करोड़ से ही इन्वेस्ट करके मैं हर साल का खर्चा निकाल सकता हूं टिल द पॉइंट जब मुझे कोई पैसे की जरूरत नहीं होगी, and that is at the age of 100। तो मैंने ये अज्यूम किया है कि मैं 100 साल तक जीऊंगा, उससे पहले अगर टपक गया तो बहुत पैसे बच जाएंगे, लेकिन अगर 100 साल तक जी गए तो 100 साल पर ये पैसा खत्म हो चुका होगा, क्योंकि everything that I needed to do at that point would be done and over. अब यही सेम चीज आप खुद के लिए भी कर सकते हैं। यू कैन स्टार्ट अज्यूमिंग कि आप 23 साल के हैं या कुछ भी, आप 27 साल कर लीजिए, and it will start and you will start entering. आपका रेंट कितना है, आपका ईएमआई कितना है, कपड़ों का खर्चा, बाहर खाने का खर्चा, whatever, all of these things, जो भी आपकी फ्यूचर एक्सपेंसेस हैं, आपके बच्चों की फीस हो गई, आपके बच्चों की फीस हो गई, घर का खर्चा हो गया जो आप खरीदना चाहते हैं, गाड़ी का खर्चा, शादी का खर्चा अगर आप करना चाहते हैं, माँ बाप के लिए खर्चा, कोई और खर्चा, and all of those things that you will add, and उसके चलते यू विल अंडरस्टैंड कि आपको जिंदगी जीने के लिए कितने पैसे की जरूरत है। जिस दिन वो पैसा आ गया, उस दिन you know that you can now change the direction of your life. ये पांच Financial Calculator 2023 में हर एक शख्स के लिए बहुत जरूरी है। इन पांचों से अपने Personal Finance, अपनी पर्सनल फ्रीडम के लिए एक स्टेप आगे बढ़ाइए, and I am sure you will not regret it. Ankur Warikoo signing off. मेरी नई किताब गेट एपिक शिट डन अब मार्केट में अवेलेबल है। इस किताब में मैं 36 ऐसे सवालों के जवाब देता हूं जो आप अपनी जिंदगी से शायद हर रोज पूछते हैं। बहुत सिंपल किताब है, एक स्टूडेंट और एक टीचर के बीच में एक कॉन्वर्सेशन में यह किताब लिखी गई है। इस बुक को खरीदने के लिए लिंक अमेजॉन का पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन में है।